Hello student, welcome back DK sir classes. Class twelfth के बच्चों के लिए ये 2024 का वायरल हिंदी का पेपर। आज की इस पेपर को अच्छे से देख लेते हैं तो आप 98 परसेंट केवल हिंदी में लाएँगे, 98 परसेंट हिंदी में लाएँगे। ये वायरल हिंदी का पेपर अच्छे से पढ़ के चले जाइएगा। देखिए ऐसा ही आपका पेपर आएगा। Class 12th जो हिंदी आप देने जा रहे हैं ये वायरल पेपर होने वाला है बाबू। अगर आपको 22 फरवरी 2024 को हिंदी का पेपर होने वाला है तो ये आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा। मैं गारंटी दे रहा हूं ना कि निन्यानवे नंबर आप 100 में से लेकर आएंगे। जिस तरीके से ये वायरल पेपर मैं बताने जा रहा हूं, नए तरीके से नए अंदाज में जो पेपर वायरल हो गया है इसको पढ़ के चले जाना और पूरी पेपर का जो सोल्यूशन मैं बताने की बात करूंगा। इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा बाबू और लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। देखिए आपका जो पेपर आएगा बाबू इसी तरीके से आएगा। रोल नंबर यहाँ पे अनुक्रमांक लिखा होगा, मुद्रितों की पृष्ठों की संख्या जिस जितने पेज में आपका पेपर आएगा उतना, और नाम भरने के लिए आता है, ठीक है। और 102 ये कोड अनुसार आता है और यहाँ पे पेपर का कोड जो है 302 डी आई कोड का है। ऐसा ही आपका भी आएगा। बेस्ट तरीका समझ लीजिए, एक एक क्वेश्चन को बेस्ट तरीका समझ लेंगे ना तो धुआं धुआं करके आएंगे बाईस फरवरी को, ठीक है। समय जो रहेगा तीन घंटे पंद्रह मिनट सेम, और पूर्णांक जो रहेगा सौ नंबर का, ठीक है। अब देखिए निर्देश जो दिया है इसमें दो चीजों पे गौर करना है। सबसे पहला नंबर जो है कि प्रारंभ यानी कि 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाएगा। प्रारंभ में बच्चों को 15 मिनट पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद दूसरा नंबर का रहा है कि इस प्रश्न पत्र में दो खंड रहेंगे और दोनों खंडों के सभी प्रश्नों को करना जरूरी है, ठीक है ना। इसी तरीके से आपको करना है। अब चलते हैं, जो पहला आपका खंड आएगा, ये खंड जो आएगा आपका खंड क से रहेगा। किससे रहेगा बाबू? खंड क से रहेगा। इसमें जितने भी क्वेश्चंस दिए हैं इसको मैं अभी बताते चलूंगा सोल्यूशन के साथ। पहला नंबर में जो प्रश्न आएगा बाबू इसमें केवल टोटल आपको पांच विकल्पिक रहेगा, ठीक है। ये जो गद्य साहित्य से आता है, कितने से? गद्य साहित्य से। गद्य साहित्य से ये प्रश्न आएगा, पांच प्रश्न रहेंगे। चलिए सोल्यूशन भी कर लेते हैं। पहला नंबर का क है शिक्षा का उद्देश्य निबंध के लेखक। अब देखिए इसमें चारों विकल्प में से सीधे मैं आपको आंसर बताऊंगा। शिक्षा उद्देश्य के निबंध के लेखक कौन है? संपूर्णानंद जी हैं। तो यहाँ पे जो दूसरा ऑप्शन दिख रहा है संपूर्णानंद जी हो जाएगा, ठीक है। मैं डायरेक्ट आपको फटाफट से ए, मतलब कि ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करूंगा टाइम, अच्छे से और जल्दी जल्दी की बात करूंगा। ख नंबर देखिए लल्लू लाल की रचना। लल्लू लाल की रचना क्या है इसमें देखिए जो दिया है ना प्रेम सागर। प्रेम सागर दूसरा नंबर पे देख रहे हैं बाबू, ये होती है लल्लू लाल की रचना, यही है इसमें। दूसरा नंबर देखिए पर्दा कहानी के लेखक कौन है? पर्दा कहानी के लेखक कौन है? तो इसमें प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, अमरकांत, यशपाल। यशपाल जो चौथा विकल्प देख रहे हैं यशपाल हो जाएंगे इसके करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न है आवारा मसीहा के रचनाकार कौन है? तो इसका विकल्प इधर है, आवारा मसीहा के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पे विष्णु प्रभाकर, राम वृक्ष बेनीपुरी, रा, राहुल सांकृत्यायन, राघे राघव। तो इसमें कौन हो जाएंगे? तो विष्णु प्रभाकर, यानी पहला जो विकल्प आप देख रहे हैं ये सही है, ठीक है ना। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए, बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक कौन है? बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक कौन है? आप सभी को बताना है, सभी को बताना है बाबू। तो जो बच्चे करेंगे सर हजारी प्रसाद द्विवेदी, जो चौथा ऑप्शन में ये सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दूसरा प्रश्न जो कि मतलब कि गद्य तो हो गया, अब पद साहित्य से किस चीज से बाबू? ये पद साहित्य से, पेन की साहित्य, पद साहित्य से पांच प्रश्न आएंगे, पांच नंबर के रहेंगे, ठीक है। चलिए दूसरा के क लिखा है कि कामायनी किस युग की रचना है? कामायनी किस युग की रचना है? किस युग? द्विवेदी युग, छायावादी युग, भारतेंदु युग, प्रगति। तो ये छायावादी युग की, किस युग के बाबू? ये छायावादी युग की है। इसके बाद यहाँ पे देखिए ख नंबर, दूसरा के ख लिखा गया है इसमें कि निम्नलिखित कवियों में से कौन प्रगतिवादी युग का है? यहाँ पे देखिए अग्रदास, तुलसीदास, नंददास, रामधारी सिंह दिनकर। लेकिन देखिए ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, लेकिन यहाँ यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है कि अग्रदास जो है ना, यहाँ पे अग्रदास न होकर के अग्रवाल जी होगा। क्या होगा? अग्रवाल, अग्रवाल जी। अग्रवाल जी किसको बोला जाता है बाबू? केदारनाथ को, ठीक है, केदार केदारनाथ अग्रवाल, ये हो जाएगा पहला ऑप्शन पे, ठीक है। लेकिन पेपर में ऐसे गलती नहीं आता है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो जाता है बाय the way, लेकिन बढ़िया से तैयार कर लेना इसको। ग नंबर देखिए दूसरा का, तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ तिरालीस, सभी बच्चे को तैयारी है ना, उन्नीस सौ तिरालीस, ये ऑप्शन सही है। इसके बाद घ नंबर देखिए, द्विवेदी युग की रचना नहीं है, नहीं है पूछा है इसमें, प्रिय प्रवास, साकेत, भारत भारती, कामायनी, कौन सा ऐसा है जो कि मतलब कि द्विवेदी युग की नहीं है? तो प्रिय प्रवास, इसमें से प्रिय प्रवास जो है द्विवेदी युग की रचना नहीं है। इसके बाद लास्टवा ऑप्शन वाला क्वेश्चन है अंग नंबर दूसरा का, निम्नलिखित में से कौन सी कृत्य काव्य कृत्य नहीं है? तो यहाँ पे रामचरितमानस ये भी नहीं है, साकेत, यहाँ पे पद्मावत, ये जो है मम्मा जो है ये नहीं होगा, ये ऑप्शन यहाँ पे सही है, मम्मा होगा। पेपर में ये ऐसा ही आएगा मम्मा लिख के, बढ़िया से तैयारी कर लीजिए। इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ से क्वेश्चन नंबर थर्ड स्टार्ट होगा बाबू। देख सकते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर क्या बोला गया इसमें कि निम्नलिखित यानी दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये गद्यांश आएगा और गद्यांश को कैसे ट्रिक से समझ के तैयार करना, ये चीजें मैं आज की इस वीडियो में क्लियर कर देता हूँ। दो नंबर के प्रश्न आएंगे, पांच रहेंगे, यानी कि दस नंबर का केवल गद्यांश आएगा। दो गद्यांश भी रहेंगे, एक ऊपर रहेगा एक अथवा में, तो दोनों में से किसी एक को करना है। सबसे पहले मैं ट्रिक बताता हूँ कि किसी भी गद्यांश को कैसे पहचानेंगे, किस पार्ट से। देखिए पहले गद्यांश को पढ़ लेते हैं कि धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधि निधियां भरी हैं, जिनके कारण वह वसुंधरा कहलाती है, उससे कौन परिचित न होना चाहेगा। लाखों करोड़ों वर्षों से अनेक प्रकार की धातुओं को पृथ्वी के गर्भ में पोषण मिला है। दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया है। हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए इन सब की जांच पड़ताल आवश्यक है।
तो आपने देख लेना इस तरह के गद्यांश है तो आपको ट्रिक समझना, धरती माता की कोख की बात है तो यह हमारा राष्ट्र से जुड़ा हुआ ये चीजें हैं। तो राष्ट्र के स्वरूप देखिए ना, राष्ट्र के स्वरूप, राष्ट्र के स्वरूप, स्वरूप यहाँ पे देखिए स्वरूप, स्वरूप वाला चैप्टर जो है इसी चैप्टर से इसको दिया गया है। इसमें पांच प्रश्न रहेंगे। तो उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, संदर्भ लिखना है इसका, धरती वसुंधरा क्यों कहलाती है इसको बताना है इसमें, इसी में से प्रश्न का आंसर देना है, रेखांकित अंश की व्याख्या भी कर देना है, पृथ्वी की देह को किसने सजाया है, इसके बाद भावी आर्थिक अभ्युदय हेतु हमें क्या करना चाहिए। पांच प्रश्न दो दो नंबर के रहेंगे और पांच करेंगे तो पांच दूनी का दस नंबर का केवल गद्यांश आएगा। तो इसको कर लेना, या उसको नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ में अथवा में भी रहेगा तो इसको कर सकते हैं। तो देखिए अशोक का फूल उसी मस्ती में हंस रहा है, पुराने चित्र से इसे देखने वाला उदास होता है, वह अपने अपने को पंडित समझता है, पंडिताई भी एक बोझ है, जितनी भी जितनी ही भारी है उतनी ही तेज तेजी से डुबोती है। तो इसको जैसे ही पूरा पढ़ेंगे, थोड़ा सा भी पढ़ेंगे तो आपको चैप्टर का नाम मालूम चल जाएगा। तो अशोक का फूल जो आप देख रहे हैं ना, अशोक, अशोक का फूल, अशोक का जो फूल है चैप्टर, इसी चैप्टर से इस गद्यांश को दिया गया है। देख रहे हैं ना, अशोक का यहाँ पे चैप्टर का नाम का अंश मिल गया। तो आप जितने भी गद्यांश मतलब देख रहे हैं, ट्रिक समझ लीजिए कि किस तरीके से पहचानना है। इसमें भी पांच प्रश्न रहेंगे, पांचों का जवाब फटाफट से दे देंगे, ठीक है। तो आपको दस नंबर मिल जाएगा। तो किसी एक गद्यांश को, इसको करना है या इसको, किसी एक को कर लेना, ठीक। इसके बाद अब देखिए बाबू यहाँ पे दिया है चार नंबर कि दिए गए पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये भी दस नंबर का पद्यांश आएगा पेपर में। लिखा है कि दुर्बलता का ही चिन्ह यानी चिन्हित विशेष शपथ है, विशेष क्या है, शपथ है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए पर अबलाजन के लिए कौन सा पथ है। इसके बाद यदि मैं उकसाई गई, यदि मैं उकसाई गई भरत से हूं तो पति समान ही स्वयं पुत्र भी खोऊं। ठहरो मत रुको मुझे, ठहरत ठहरो मत रोको मुझे, कहूँ सो सुन लो, पाओ यदि उसमें सार उसे सब चुन लो। करके पहाड़ सा पाप मोर रह जाऊं, राई देखिए वर भी अनुपात न कर पाऊं। तो ये पद्यांश कहलाता है बाबू। अगर इसको करना चाहते हैं तो बेस्ट है, अगर इसको नहीं करना चाहते हैं तो नीचे अथवा में भी दिया है। लेकिन ये किस पार्ट का गद्यांश है, तो ये कैकेयी के अनुताप, कै के ई, कैकेयी के अनुताप, अनुताप इस चैप्टर से इस गद, मतलब पद्यांश को दिया गया है। इसके राइटर कौन है बाबू, इसके अयोध्या सिंह उपाध्याय, अयोध्या सिंह उपाध्याय, उपाध्याय हरिऔध जी, ठीक है। इसी मतलब पद्यांश को ए, मतलब इस पार्ट से लिया गया इस पद्यांश को आराम से, इसमें भी पांच प्रश्न रहेंगे तो पांच को उत्तर फटाफट से आप कर लेना। अगर वो नहीं करना चाहते हैं, ये याद है तो इसको भी कर सकते हैं कि लज्जा शिलक शिलापथिक महिला जो कहीं दृष्टि आए देने होने देना विकृति वसना तो न तू सुंदरी को, जो थोड़ी सी श्रमिक वह गोद हो गोद ले श्रांति खोना, होठों की ओ कमल मुख की मलनताएं मिटाना, कोई कल, कलांतक कृषक ललना खेत में जो दिखावे, धीरे धीरे परस उसकी क्लांतियों को मिटाना, जाता कोई जलद यदि हो व्योम में तो उसे ला छाया द्वारा सुखित करना तब तभुतंगा को। इस पद्यांश को जैसे ही पढ़ा आपको थोड़ा सा तो मालूम चल गया कि लज्जा शिला पथिक की किस पार्ट से लिया गया है। ये पवन दूतिका से, किस चीज से? पवन दूतिका वाला पार्ट से बाबू, ठीक है, दूतिका, पवन दूतिका वाला पार्ट से। इसके राइटर कौन है? तो मैथिली शरण गुप्त जी, मैथिली शरण गुप्त जी के द्वारा ये लिखा गया कवि कविता है, ठीक है। इसी पार्ट से इसको लिया गया है। इसमें भी पांच प्रश्न रहेंगे बाबू, अच्छे से इस पांचों प्रश्नों का उत्तर दे देना है। चार इधर है, एक इधर, तो मतलब कि ये रहा आपका पद्यांश। बढ़िया से तैयारी करके रखेंगे ना, एक एक क्वेश्चन में आप टॉप करके आएंगे। इस मतलब कि पूरे गद्यांश जो ये मैं बताया, इसका पूरा पांचों प्रश्न यहाँ तक था। इसके बाद यहाँ से पांचवा प्रश्न स्टार्ट होता है। क नंबर लिखा कि निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए। देख लीजिए, इसमें भी तीन रहेगा, एक दो तीन, तीन थे है इसमें। यहाँ पे कह रहा है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी पर लिख लीजिए जीवन परिचय, या एपीजे अब्दुल कलाम पे लिख लीजिए, या वासुदेव अग्रवाल जी पे। तो तीनों में से किसी एक पर लिखना है, बढ़िया से तैयारी कर लेना, सौ परसेंट इस बार भी ये आएंगे ही आएंगे। इसके बाद पांचवा ख, निम्नलिखित में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख कृतियों पर प्रकाश डालिए। अस्सी शब्दों में इसको भी लिखना है, पांच नंबर का ये भी है। मैथिली शरण गुप्त जी हैं, इसके बाद सुमित्रा नंदन पंत जी हैं, इसके बाद रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। तो इसको मतलब तीनों को सौ परसेंट बढ़िया से तैयार कर लेना, इस बार ये आएंगे ही आएंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे छह नंबर, बहादुर अथवा पंचलाइट कहानी का उद्देश्य पर प्रकाश डालिए। अस्सी शब्दों में इसको भी लिखना है। अगर वो नहीं कर पाते हैं तो अथवा में दिया है कि ध्रुव यात्रा कहानी की कथा वस्तु अपने शब्दों में लिखिए। इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं, इस पे पांच नंबर मिलेगा। ये पेपर में अच्छे से तैयार करके जाना, इस बार आना इसका फिक्स है। सात नंबर देखिए, स्वपठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक खंड के उत्तर का उत्तर दीजिए। अधिकतम शब्द का सीमा अस्सी शब्दों में। आप किस जिले से हैं उसका जिला वाइज का मतलब प्रश्न अलग अलग आता है। आप सभी को बता दिए हैं सर जी, आपके कोचिंग वगैरह सगरे मतलब हम भी बताए हैं आप किस जिले से हैं। अपना जिला को क्या कर दीजिए बाबू, जिला को कमेंट में कीजिए कि मैं सर इस जिले से हूँ, उसके हिसाब से मैं बता दूंगा, ठीक है बाबू।
चलिए इस, इसके आगे बात करते हैं। आपका खंड जो है ख स्टार्ट होता है, खंड ख से भी पचास नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, बढ़िया से रट्टा मार लेना इसको, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आठ का क, दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है इसको, ठीक है। सात नंबर का ये भी आएगा, कैसे करना है देखिए, महामना विद्वान वक्ता धार्मिको नेता पटुआ पत्रकाशित परमस्य सर्वोच्च गुण जनसेवे आसीत, यत्र कुत्रापि अयं जनानं दुखितं पीड़यानस्पशस् तत्रैव सः शीघ्रमेव उपस्थितः सर्वविघ्नं साहाय्य अकरोत् प्राणी से अस्य स्वभाव एवासीत। जैसे इसको पूरा अच्छे से पढ़ा आपको पता चल गया होगा कि किस पार्ट से ये गद्यांश दिया है, ठीक है। महामना विद्वान वक्ता दे दिया, ये पार्ट का नाम का टुकड़ा दे दिया। महामना मालवीय पार्ट से क्या है बाबू, महामना मालवीय, मालवीय, महामना मालवीय वाला पार्ट जो है उसी से इसको दिया। इसको क्या करना है बाबू, अभी हमें आपको चीजें समझा देता हूँ। इसको पहले तो क्या करना है, इसका संदर्भ लिखना है। क्या करना है, इसका संदर्भ लिख देना है हेडिंग डाल के। इसके बाद इसका अनुवाद कर देना है। क्या कर देना है, अनुवाद, अनुवाद कर देंगे बस। आपको संदर्भ पे दो नंबर मिल जाएगा, प्लस जब अनुवाद करेंगे तो पांच नंबर, टोटली कितने नंबर, सात नंबर मिल जाएगा। अगर वो करना चाहते हैं तो बढ़िया है, नहीं इसको करना चाहते हैं तो अथवा में भी दिया है, इसको भी कर सकते हैं। जैसे ये लिखा है हंसराजा तदैव प्रिस मध्य आत्मनः भगिने पाप। इसके बाद हंसा पोतस, मतलब कि पूरे इसको अच्छे से पढ़ेंगे यहाँ तक, इसको कर लीजिए या ऊपर वाला किसी एक को करेंगे तो ही सात नंबर मिलेगा, ठीक। इसके बाद यहाँ से सातवां का ख नंबर, दिए गए पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए, ये भी सात नंबर का आता है, ठीक है। लिखा है कि नमे रोचते भद्राम वह उल्का स्याभिभीषणम अक्रदस्य मुखम पश्य कथम कुद्दो भविष्य। तो इसको कर लीजिए। इसको क्या करना है, ये आपका श्लोक से दिया जाता है। श्लोक से क्या करना है, इसका संदर्भ लिखेंगे पहले नंबर की किस पार्ट से है, संदर्भ डाल देंगे। इसके बाद इसकी अनुवाद कर देंगे हिंदी में, ठीक है, अनुवाद, अनुवाद कर देंगे तो दो नंबर संदर्भ पे मिलेगा और पांच नंबर आपको यहाँ पे अनुवाद पे, सात नंबर का ये क्वेश्चन है, ठीक है। अथवा में भी दिया है, अगर वो नहीं कर पाते हैं तो यहाँ से अथवा में भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए लिखा है ना, परोक्षे का कारस्य हस्त्रम प्रत्यक्षवादिनम, इसको कर लीजिए। यहाँ पे अथवा में जो दिया है इसको कर लेना, तो जो भी आपको आए उसको कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से श्लोक आएगा, संदर्भ और उसका अनुवाद करना होता है, बस सात नंबर मिल जाता है। इसके बाद नौवां नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित मुहावरों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए, ये भी दो नंबर का है। कैसे दो नंबर मिलेगा अभी बताते हैं। जैसे पहला है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, चार दिया है, लेकिन इसमें से किसी एक पर, किसी एक को अर्थ लिख के वाक्य में प्रयोग करना है। जैसे घर का भेदी लंका ढाए, आम के आम गुठलियों के दाम, दाल में काला होना, घर की मुर्गी दाल बराबर, ठीक है। तो इसका मतलब कि घर का भेदी लंका ढोवे का मतलब इसका पहले अर्थ लिखेंगे। क्या लिखेंगे बाबू कि इसका मतलब अर्थ क्या होता है, तो एक नंबर अर्थ में मिलेगा। इसी चीज को वाक्य में प्रयोग करेंगे, क्या करेंगे, प्रयोग कर देंगे। तो इस पे फिर एक नंबर, यानी टोटली कितने नंबर मिल जाएगा, दो नंबर। बस एक ही को करना था, ठीक है, इसी तरीके से करना है, इसी तरीके से पेपर में आएगा ही। चलिए यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ग्यारह लिखा है कि निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ का चयन करके यहाँ पे लिखना है। देखिए दो नंबर का ये आएगा, वसन व्यसन। इस चारों में से कौन सा सत्य विकल्प है, आपको यहाँ पे चूज करना है कि कौन सा सत्य विकल्प है। वसन का मतलब क्या होगा, व्यसन का मतलब, दोनों का अर्थ जो है शब्द युग्म चूज करना है, ठीक है। इसके बाद देखा है अंबुज और अंबुद, अंबुज और अंबुद का दोनों का यहाँ पे अर्थ सही सटीक क्या बैठेगा इस चारों ऑप्शन में से आपको ये बताना है। चारों विकल्प में से कौन सा सही है आपको बताना है, बढ़िया से तैयारी करके जाना है आपको। यहाँ पे ख नंबर देखिए ग्यारह का, निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक के दो दो अर्थ लिखिए। जैसे अंबर लिखा है, विविध विधि लिखा है, नाग लिखा है, तो किसी एक चीज को उठाना है। जैसे अंबर हो गया तो अंबर का दो लिख देना, अंबर मतलब आकाश भी हो जाएगा, आकाश इस और गगन हो जाएगा, ग आ ग अन। तो इसी तरीके से दो दो लिखना है, तब जाके आपको दो नंबर मिलेगा। आ किसी एक पर ही लिखना है और दो को छोड़ देना है, ठीक। इसके बाद ग नंबर निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन करिए, जैसे जो आंखों के सामने हो उसको प्रत्यक्ष बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद चलते हैं आगे, आपको मतलब जो भी ऑप्शन मिलेगा उसके हिसाब से उत्तर दिखना है। दूसरा नंबर, जानने की इच्छा रखने वालों को जिज्ञासु बोलते हैं। अब इसी तरीके से कर लेना। इसके बाद घ नंबर, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध करके बताना है किसी दो वाक्यों को, ठीक है। जैसे तुम तो कुर्सी पर बैठे हैं, ये अशुद्ध है, इसको शुद्ध करना है। तुम कुर्सी पर बैठे हो, इसको कर लेना इस तरीके से। दूसरा, इस सरोवर में अनेकों अनेकों कमल खिले हैं, इस सरोवर में अनेक कमल खिले हैं, इस तरीके से लिखेंगे। लेकिन दो को करना है, दो को छोड़ दीजिएगा, ठीक है, इस तरीके से करना है। चलिए आगे हम क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आगे देखेंगे बारह नंबर से, ठीक है ना, यहाँ पे चलेंगे। देखिए क्या लिखा है बाबू बारह नंबर का क नंबर कि वीर रस अथवा हास्य रस का अस्थायी भाव के साथ उदाहरण सहित परिभाषा लिखिए। देखिए उदाहरण लिखेंगे तो एक नंबर, परिभाषा लिखेंगे प्लस एक नंबर, कितने नंबर मिलेगा, दो नंबर। ख नंबर, श्लेष्म अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार का लक्षण सहित उदाहरण दीजिए। लक्षण भी देना है, परिभाषा भी, उदाहरण भी देना है, तब जाके आपको दो नंबर मिलेगा, ठीक है ना। इसके बाद दोहा अथवा सोरठा, दोहा अथवा सोरठा छंद जो है इसमें से किसी एक पे लिखना है, इसका मात्रा सहित लक्षण और उदाहरण लिखना है, तब जाके दो नंबर मिलेगा। ये पक्का है कि इस बार सौ परसेंट पूछा जाएगा और ये छह नंबर पक्का है आपका, ठीक है, बढ़िया से पढ़ के जाना। इसके बाद <coughs> तेरह नंबर, बैंक में खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंधक को आवेदन प्रार्थना पत्र लिखिए, इस पे छह नंबर का आएगा। अथवा में नहीं आ रहा है तो इसको लिख सकते हैं, शहर में फैली संक्रामक बीमारी की तरह जिला अधिकारी का ध्यान आक्र, मतलब आकर, आकर्षित करने के लिए आवेदन पत्र प्रार्थना पत्र लिखिए। इस तरीके से भी पेपर में आएगा बाबू, तो बढ़िया से पढ़ के ही जाना है। ये दोनों सौ परसेंट आएंगे इस बार पेपर में। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है चौदह नंबर, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर भाषा शैली में निबंध लिखना है। क्या लिखना है? निबंध नौ नंबर का आएगा। चलिए, जैसे में पहला है कि देश में बेरोजगारी की समस्या, इस पे लिख सकते हैं, या आतंकवाद की समस्या एवं समाधान, इस पे लिख सकते हैं, या वृक्षारोपण का महत्व पे, या विद्यार्थी एवं राजनीति पे, देश की समृद्धि विकास में समाचार पत्रों की भूमिका। तो इसमें से इंपॉर्टेंट की बात करूं कि कौन सौ परसेंट आएगा, तो देश में बेरोजगारी की समस्या और आतंकवाद की समाधान समस्या, इस दोनों को बढ़िया से पढ़ लेना। इस बार ये आने का फिक्स है, बढ़िया से तैयारी कर लीजिए। इसका फुल सोल्यूशन बोर्ड एग्जाम की कॉपी पे चाहते हैं तो वो आप लोग लाइक कर देना बाबू, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। आपको डेली ऐसे ही सारे सब्जेक्ट का मॉडल पेपर, जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं, सेट्स हैं, सबका सोल्यूशन यहाँ पे कराया जा रहा है, ठीक है। और बाईस फरवरी को छापना है हिंदी में, और ऐसे ही पूरा इंग्लिश, केमिस्ट्री, फिजिक्स सबका तैयारी कराया जा रहा है। चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। बाय बाय, टेक केयर बाबू।